आपके अपने चैनल ayurvedic remedy पर आपका एक बार फिर से स्वागत है।
हमारे शरीर के कुछ अंग जैसे पेट, गुर्दे, पित्त, इनमें पथरी बनती है और पथरी का दर्द बर्दाश्त से बाहर होता है। तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे जब पित्ताशय में पथरी बनती है तो क्या लक्षण नज़र आते हैं। तो इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिए क्योंकि दोस्तों ये वीडियो बहुत काम का होने वाला है।
दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं और ऐसी ही जानकारी चाहते हैं तो हमारा चैनल जरूर सब्सक्राइब करें, साथ ही घंटी वाला बटन भी दबाएं। वीडियो पसंद आए तो लाइक भी कर दें।
पित्ताशय में दो तरह की पथरी ज़्यादातर हो जाती है, एक कोलेस्ट्रॉल गोल स्टोन, दूसरी पिगमेंट गोल स्टोन। जब पित्ताशय की थैली में केमिकल अपने संतुलन से बाहर हो जाते हैं तो पथरी बनने लगती है। इन केमिकलों में कोलेस्ट्रॉल, कैल्शियम, बिलीरुबिनेट जैसे केमिकल शामिल हैं। तला भुना मसालेदार खाना, तेज़ी से वजन घटाना और बढ़ती उम्र इसकी वजह हो सकती है। मोटे लोगों में, खासकर महिलाओं में ये काफ़ी आम परेशानी है। पित्ताशय में पथरी वाले ज़्यादातर लोगों में किसी तरह का कोई लक्षण तब तक नहीं दिखाई देता जब तक पित्ताशय में पथरी की तादाद बढ़ने और पथरी का आकार बड़ा ना हो जाए, और फिर कुछ इस तरह के लक्षण सामने आते हैं जैसे मितली और उल्टी होना, बुखार और ठंड लगना, बदहजमी होना, बार बार उबकाई आना, पीलिया या आंखों में सफ़ेद और त्वचा में पीलापन होना, कुछ मामलों में पेट में ज़्यादा तेज़ दर्द होना, सीने में जलन होना। इसका सबसे सामान्य लक्षण पेट के ऊपरी हिस्से में दर्द होना होता है और किसी किसी को दर्द के साथ उल्टी भी हो सकती है। इनमें से कोई एक लक्षण या सब नज़र आए तो डॉक्टर से इस बारे में ज़रूर बात करें। दर्द होने के बीच दिन, सप्ताह, महीने और साल का वक्त लग सकता है। दर्द आमतौर पर फैटी खाना खाने के 30 मिनट बाद शुरू होता है और ये पथरी का दर्द लगातार 5 घंटे तक बना रह सकता है। अक्सर ये दर्द आधी रात में होता है और इसमें मरीज नींद से जाग उठता है। ये दर्द इंसान को बेचैन कर देता है, इसलिए इसका इलाज जितनी जल्दी हो करा लेना चाहिए। आपको चाहिए कुछ भी ऐसा महसूस हो तो डॉक्टर से इस बारे में ज़रूर बात करें।
दोस्तों आपको इस वीडियो में क्या अच्छा लगा हमें बताएं और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और हमारा चैनल आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से ये लाल वाला बटन दबाएं और हाँ, पास ही घंटे वाला बटन भी ज़रूर दबाएं। दोस्तों इस वीडियो को अपनी फैमिली और दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें। स्क्रीन पर आ रहे वीडियो ज़रूर देखें और अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करने के लिए इस सर्कल को टच या क्लिक करें। तो मिलते हैं दोस्तों एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।